Hello friends, welcome back to our channel. आज हम आपके साथ में एक छोटा सा केक शेयर करेंगे। इसे मैंने तवे पर बनाया हुआ है। वैसे केक बनाने के लिए हमें एक कढ़ाई वगैरह की ज़रूरत पड़ती है या आपके पास ओवन हो तो आप उसमें ही बना सकते हैं। पर ये केक बहुत ज़्यादा ख़ास है क्योंकि मैंने इसे गोवर्धन भगवान के लिए बनाया हुआ है। फ़र्स्ट टाइम कोई केक मैंने भगवान के लिए बनाया हुआ है और ये प्रॉपर एगलेस बना हुआ है और इसकी रेसिपी इतनी ज़्यादा सरल है कि आप कभी भी इस केक को बना सकते हैं। इसे मैंने तवे पर कैसे बनाया है और साथ में व्हिप क्रीम की रेसिपी भी शेयर की हुई है और इसे आइसिंग करने का ज़रिया सबको इस वीडियो में मैंने दिया हुआ है, इसलिए आप वीडियो को फुल वॉच करें। आइए देखते हैं हम इसकी रेसिपी। केक बनाने के लिए हमने एक बोल लिया है, उसमें हम एक कटोरी या मेज़रमेंट कप से हमने इसमें एक cup premix ऐड किया हुआ है और एक छोटी चम्मच के लगभग हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे, refined oil. थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लेंगे। शायद किसी किसी को पता नहीं होगा कि प्रीमिक्स क्या होता है। केक के लिए पहले से ही बना बनाया एक पाउडर आता है, उसी को हम प्रीमिक्स कहते हैं। उसमें से हमें पानी और तेल ऐड करना होता है और मिक्स करके इस तरीके की कंसिस्टेंसी कर लेनी है। पाँच इंच का हमने केक टिन लिया हुआ है, इसमें हम चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा सा refined oil लगा देंगे। अगर आप चाहें तो बटर पेपर भी लगा सकते हैं। प्रीमिक्स बनाने में लगभग आधा कप हमें पानी लगा हुआ है और इस प्रीमिक्स को हम इस टिन में ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसे हल्का सा टैप कर देंगे। अगर इसमें कोई भी बबल्स रह गए हों तो वो निकल जाएंगे। ये देखिए देसी जुगाड़, इसमें हमने तवा रखा हुआ है। तवे के ऊपर एक स्टैंड या आप छोटी सी कटोरी भी रख सकते हैं। उसके ऊपर हमने केक टिन रख दिया है। ऊपर से हमने इस तरीके का एक भगोना रख दिया है, उस पर एक भारी पत्थर रख देंगे और बिल्कुल 40 मिनट के लिए हमें इसे लो फ्लेम पर कुक कर लेना है। बीच बीच में हमें इसे खोल कर नहीं देखना है। दो मिनट के लिए हमने तवे को पहले से ही गर्म कर लिया था, उसके बाद में हमने इसे 40 मिनट अच्छे से पका लिया है बिल्कुल लो फ्लेम पर। और बीच में हमें टूथपिक लगाकर चेक कर लेना है इसे। केक सबसे लास्ट में बीच में पकता है, इसलिए हम हमेशा बीच में ही चेक करेंगे टूथपिक लगाकर। केक बनने की सबसे बड़ी पहचान ये है कि वो किनारे छोड़ देता है। और इसे हम लगभग आधा घंटे के लिए ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे और इसे हम फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए ठंडा होने के लिए, क्योंकि हम इसे आइसिंग करनी है तुरंत ही। आइसिंग करने के लिए हमने व्हिप क्रीम निकाल लिया हुआ है और इस तरीके से एक बर्तन के नीचे हमने बर्फ़ रख दी है और इसमें एकदम ठंडी व्हिप क्रीम ऐड करी है। Whip cream whip cream beat करने से पहले हमको सिर्फ तीन चीज़ों का ध्यान देना है कि व्हिप क्रीम एकदम ठंडी होनी चाहिए, लेकिन उसमें बर्फ़ नहीं जमी होनी चाहिए, एकदम लिक्विड फॉर्म में होनी चाहिए। और स्टार्टिंग में दो मिनट के लिए हमें इसे एक से दो स्पीड पर रखना है और दो मिनट के बाद हमें इसे तीन से चार की स्पीड पर रखना है।
और लगभग पाँच मिनट हमने इसे फेंटते हुए हो गया है। सबसे लास्ट में हम इसे हाई स्पीड में बीट कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। और सबसे ज़रूरी टिप ये है कि आपका बीटर लगभग साढ़े तीन सौ से पाँच सौ वाट के लगभग होना चाहिए, तभी परफेक्ट तरीके से व्हिप क्रीम को बीट कर पाएगा। अगर आपके पास छोटा वाला बीटर है ढाई सौ वाट का, तो वो उतनी अच्छी तरीके से क्रीम को बीट नहीं करता है, क्योंकि थोड़ी देर में क्रीम मेल्ट होने लगती है जब हम इसके फ्लावर वगैरह बनाते हैं। इसलिए आपको बीटर लेने से पहले इस बात का ध्यान रखना है कि आपको साढ़े तीन सौ से पाँच सौ वाट का ही बीटर लेना है, जिससे परफेक्ट तरीके से व्हिप क्रीम बीट हो जाती है। ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी कई बार हुई है। मैं काफ़ी टाइम से केक बना रही थी, पर छोटा वाला बीटर होने की वजह से मेरी व्हिप क्रीम मेल्ट हो जाती थी केक बनाते टाइम। पर देखिए आज कितनी परफेक्ट बीट हुई है, एकदम स्टिफ पीक बन चुकी हैं। चलिए अब हम केक की आइसिंग करते हैं। केक की आइसिंग करने के लिए सबसे पहले हमने बोर्ड के ऊपर थोड़ी सी व्हिप क्रीम लगा दी है और शक्कर और पानी को हमने घोल कर इस तरीके से शुगर सिरप बना लिया है, उसे हम इसके ऊपर से स्प्रेड कर देंगे और थोड़ी सी क्रीम पूरे में लगा के इसके ऊपर से हम थोड़ी सी चॉकलेट ऐड कर रहे हैं, या आप चोको चिप्स भी ऐड कर सकते हैं। सेम इसी तरीके से इस वाले स्पंज के ऊपर से भी हमें शुगर सिरप लगाना है और दोबारा से इसके ऊपर हम व्हिप क्रीम को अच्छे से फैला देंगे। सेम इसके ऊपर से हम दोबारा से चॉकलेट ऐड कर देंगे। सबसे लास्ट में हम इसे नीचे की लेयर रखेंगे, जिससे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी और इसके ऊपर से भी हम शुगर सिरप ऐड कर देंगे और व्हिप क्रीम को चारों तरफ से फैलाते हुए इस तरीके से सेट कर देंगे। और अब हम इसकी डिज़ाइन बना रहे हैं। इसके लिए मैंने एकदम सिंपल सी डिज़ाइन बनाई हुई है। मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था, इसलिए मैंने कोई ज़्यादा डिज़ाइन सोच नहीं पाई, बस बना दिया जो भी दिमाग में आया। पर शेड की वजह से शायद ये आप लोगों को पसंद आ रही होगी कि ये डबल कलर में बनी हुई है इसकी डिज़ाइंस। बीच में मैंने एक रोज़ का फ्लावर बना दिया है, थोड़ी थोड़ी सी लीव्स निकाल दी हैं। अगर आप लोगों को हमारी इस तरीके की वीडियोस पसंद आती हों तो please like share and subscribe ज़रूर कर दें। थोड़े से मल्टी कलर के शुगर बॉल्स हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। लीजिए हमारा केक तैयार है।